जिस तरह से से के लिए हमने अलग अलग कॉन्टेक्स्ट में अलग अलग prepositions को सीखा, ठीक उसी तरह से जब भी किसी सेंटेंस में तक आता है, तक, और इंग्लिश में आपको उस सेंटेंस में तक के लिए preposition यूज करना है तो Till, Until, By और Up to, केवल ये चार prepositions का यूज किया जाता है। अब ऐसा तो है नहीं कि कोई भी सेंटेंस आया तो तक के लिए आप किसी का भी यूज कर लेंगे। इनके कुछ रूल्स होते हैं, जैसे कि आप देख रहे हैं कि Till Until के आगे क्या लिखा है कि कहां पर यूज करना है, किसी निश्चित समय तक। तक तो आएगा सेंटेंस में, लेकिन किसी निश्चित समय की जब बात होगी ऐसे केस में Till Until. लेकिन फिर आप एक और चीज देख रहे हैं कि किसी निश्चित समय तक के लिए By का भी यूज होता है और किसी निश्चित समय तक के लिए Up to का भी यूज होता है। लेकिन किसका यूज कब करना है, इस बारीक डिफरेंस को भी हम सबसे पहले समझेंगे। मैंने आपके सामने लिखा है किसी निश्चित समय तक। तक के लिए आपके पास केवल तीन ऑप्शन है, या तो Up to, या फिर Till या Until, या फिर By। अब Till Until को एक साथ ही लिख दिया, इसका मतलब यह है कि जब भी तक के लिए कोई preposition आपको यूज करना है तो आप Till या Until दोनों का मतलब एक ही समझो, यानी कोई फर्क नहीं है। और ये मैं क्यों बता रहा हूं, क्योंकि अगर आपको याद हो तो जब हमने Till और Until का यूज कंजंक्शंस के चैप्टर में किया था, कंजंक्शंस की तरह, तो कहा गया कि ये इसका नेगेटिव है। यही कहा था कि Until जो है वो नेगेटिव फॉर्म है और Till जो है वो पॉजिटिव फॉर्म है, ठीक है। लेकिन एज अ preposition Till का मतलब भी होता है तक और Until का मतलब भी होता है तक, जब भी किसी समय तक की बात होगी सेंटेंस में, ठीक है। अब समझने के लिए देखिए एक टाइमलाइन दी गई है, टाइमलाइन। ये जो पॉइंट है इस पॉइंट तक, और ये जो पॉइंट है ना ये निश्चित समय है। अगर आपने इसे समझ लिया आप कभी कंफ्यूज नहीं हो सकते और ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अब देखिए होता क्या है कि कहां पर हम Up to का यूज करें, कहां पर Till का, कहां पर Until का, इन तीनों में से किसी का भी यूज कर सकते हैं। इस बात पे डिपेंड करता है कि उस सेंटेंस की जो वर्ब है, यानी उस सेंटेंस की जो क्रिया है वो क्या बता रही है। जिस पॉइंट तक की बात हो रही है, अगर उस क्रिया का इंडिकेशन इस जगह का है, यानी तक से पहले का क्रिया का इंडिकेशन, अभी आप देखेंगे इस चीज को एग्जांपल में बहुत क्लियर हो जाएगा, बिल्कुल इजी है ये।
ऐसे में Up to Till Until. और अगर वो क्रिया डायरेक्ट इस पॉइंट तक, इसी पॉइंट को बता रही हो, ऐसे में By. बहुत ही बारीक डिफरेंस है, एग्जाम्पल में देखते हैं। ये देखिए आपके सामने दो एग्जाम्पल लिखे हैं। पहला लिखा है, वो रात के 10 बजे तक टीवी देख रही थी। 10 बजे तक, तक आ गया, ठीक है। अब मुझे ये सोचना है कि Up to use करूं, Till, Until या By. दूसरा, उसने रात के 10 बजे तक टीवी बंद कर दी थी। यहां पर भी आ गया 10 बजे तक। 10 बजे एक निश्चित समय है, पॉइंट इन टाइम है, ठीक है। 10 पीएम, 10 बजे, रात के 10 बजे 10 पीएम, ठीक हो गया। अब इस सेंटेंस को देखिए, वो रात के 10 बजे तक टीवी देख रही थी। इस सेंटेंस में वर्ब क्या है, क्रिया क्या है, देखना। मैं ये तो कह रहा हूं कि इस समय तक, लेकिन वो टीवी कब देख रही थी? पहले के टाइम से लेकर के देख रही थी, देख रही थी, देख रही थी, और इस पॉइंट पे उसने बंद कर दिया, यानी कि वो यहां से लेकर यहां तक देख रही थी। तो जो क्रिया है सेंटेंस की, वो उस तक वाले पॉइंट से पीछे पहले काम को होते हुए बता रहा है। वो देख रही थी, चल रहा है काम, अब बंद हुआ इस पॉइंट तक, 10 बजे तक। ऐसे में मैंने आपको बताया कि यहां पर आप यूज करेंगे Till का या Until का या Up to का, तीनों में से किसी का भी, और आप सेंटेंस को बोल सकते हैं she was watching television till 10 PM, until 10 PM या फिर Up to 10 PM। जबकि इस सेंटेंस में क्या फर्क है, उसने रात के 10 बजे तक टीवी बंद कर दी थी। यहां पर जो क्रिया है यानी वर्ब है वो बंद करना है, बंद करना यानी स्विच ऑफ करना। ये जो बंद करने का काम है वो एग्जैक्ट इस पॉइंट पे हुआ है, जबकि जो देखने का काम था वो पहले से चला आ रहा था, इसीलिए हमने Till, Until या Up to का यूज किया। लेकिन बंद इस पॉइंट पे हुआ है। तो देखिए क्रिया क्या बता रही है, डायरेक्ट इस पॉइंट को बता रही है कि एग्जैक्टली 10 पीएम तक बंद कर दी थी। यहां पर यूज हो रहा है, इसीलिए By, तक के लिए by. She had switched off the television by 10 PM. इस बात को बेहतर समझने के लिए अब ये दो एग्जाम्पल देखिए। मैं शाम तक पढ़ता रहा, मैं शाम तक पढ़ता रहा, शाम तक, शाम मतलब इवनिंग, इवनिंग तक। अब ये जो तक है इसके लिए preposition यूज करना है। इवनिंग मेरा पॉइंट इन टाइम है। यहां पर बात हो रही है पढ़ने की, शाम तक पढ़ता रहा, तो पढ़ाई में टाइम की बात करूं, ये टाइम लाइन है, पढ़ रहा था, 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 मान लीजिए सुबह से पढ़ रहा था, ये सुबह है, सुबह से लेकर पढ़ रहा था, पढ़ रहा था, शाम तक पढ़ा।
तो ये जो क्रिया है वर्ब, ये इस जगह को बता रही है कि पढ़ने का काम इस जगह पे हुआ, इसीलिए यहां पर आप Till, Until या Up to तीनों में से किसी का भी यूज कर सकते हैं। I kept studying till the evening, I kept studying until the evening, I kept studying up to the evening. जबकि इस सेंटेंस में मैंने शाम तक होमवर्क निपटा दिया, आया तो यहां पर भी शाम तक, लेकिन क्रिया क्या है उसे देखिए, वर्ब क्या है, निपटाना। निपटाना यानी फिनिश करना। तो फिनिश किस पॉइंट पे किया? फिनिश तो इस पॉइंट पे किया ना, इसी जगह पे किया डायरेक्ट, तभी तो मैंने कहा कि शाम तक निपटा दिया, यहां पर निपटाने की बात हुई, इसीलिए इस सेंटेंस में हमने यूज किया है by. I finish the homework by the evening. अब ये दो सेंटेंस देखिए, मैं आपको कई सारे एग्जाम्पल इसलिए दे रहा हूं क्योंकि आपको बारीकी को समझना है। ये चीज आपको कहीं पे गूगल में, कहीं बुक्स में मिलती नहीं है, ये सब एक्सपीरियंस से आती है। अब देखिए सेंटेंस क्या है, 25 की उम्र तक, 25 की उम्र तक मैं पढ़ रहा था। ये जो 25 की एज है, एज ऑफ 25, ये क्या है? ये एक पॉइंट इन टाइम है, निश्चित समय की बात हो गई। नंबर बता दिया कि 25 इयर्स ओल्ड, ठीक है, तक आ गया, क्या यूज करना है ये समझना है। लेकिन देखो कि क्रिया क्या है, मैं पढ़ रहा था 25 की उम्र तक, तो ये जो 25 की एज है ये मेरा पॉइंट इन टाइम है। अब पढ़ने का काम तो मैं उससे पहले करता जा रहा था, करता जा रहा था, करता जा रहा था, करता जा रहा था, और यहां पर जाकर के वो रुक गया मेरा काम। तो इस उम्र तक, इस उम्र तक तो पढ़ने का काम यहां चल रहा था, इसलिए ऐसे केस में Till, Until, Up to. और शुरुआत में जब आपको कोई सेंटेंस बनाना है तक के साथ में, तो शुरुआत में आपको थोड़ा सोचना पड़ सकता है कि यहाँ पर क्रिया क्या है, उसके हिसाब से आप यूज करोगे। धीरे धीरे जैसे जैसे आप इंग्लिश सीखोगे, इंग्लिश बोलते रहोगे, आपको खुद ही पता लग जाएगा कहाँ पर Till, Until, Up to का यूज कर सकता हूं और कहां पर मुझे By का यूज करना पड़ेगा। अब जैसे इस सेंटेंस में 25 की उम्र तक मैंने पढ़ाई खत्म कर ली थी, यहां पर भी आ गया 25 की उम्र तक, निश्चित समय तो आ गया, तक भी आ गया, लेकिन यहां पर वर्ब क्या है, क्रिया क्या है, खत्म करना। अब ये यहां पर थोड़ी खत्म करी, यहां पर भी नहीं, यहां पर भी नहीं, यहां पर भी नहीं, इस जगह पे खत्म की है। तो जो क्रिया है वो डायरेक्ट उस पॉइंट को इंडिकेट कर रहा है। I had finished my studies, मैंने अपनी स्टडीज फिनिश कर दी थी। अब मुझे तक के लिए यूज करना है तो मैं क्या यूज करूंगा ऐसे केस में, by. By the age of 25। एक दो एग्जाम्पल और ले लेते हैं। एक ये देखिए, मैं 4 बजे तक ऑफिस में रुकूंगा। यहां पर क्रिया है रुकना, ठीक है, रुकना यानी कि स्टे करना। 4 बजे तक, 4 बजे एक निश्चित समय है इस तक, ठीक है। अब रुकने का जो काम है, मैं ऑफिस में रुका रहा, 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 इस पॉइंट तक रुका रहा, ठीक है। तो जो मेरी क्रिया है वो रुकने की बात कर रही है, इतनी सभी जगहों पे मैं रुका रहा।
तो मैं ऑफिस में रुकूंगा ना, यानी मैं स्टे करूंगा। तो मान लीजिए मैंने कहा चार बजे तक, तो मान लीजिए दो बजे से मैं, ये दो बजे, ये पॉइंट टू ओ क्लॉक है, उससे पहले का पॉइंट और पीछे, लेकिन मैं रुका हुआ हूं, रुका हुआ हूं, रुका हुआ हूं, तो ये रुकने का जो क्रिया है पूरी इस टाइमलाइन पे चल रही है। और कितने बजे तक? चार बजे तक। Till, Until, Up to तीनों में से किसी का भी यूज कर सकता हूं। I stay in the office till four o'clock, until four o'clock, up to four o'clock. लेकिन जब मैंने सेंटेंस को इस तरह से कहा, मैं चार बजे तक ऑफिस से निकलूंगा, निकलना, यहां पर थोड़ी निकल रहा हूं मैं, यहां पर भी नहीं, यहां पर भी नहीं, यहां पर भी नहीं, कब निकल रहा हूं? एग्जैक्ट इस पॉइंट तक। देखिए चार बजे तक निकलूंगा, तो इस क्रिया ने उस पॉइंट को इंडिकेट किया है, इसलिए यहां पर यूज होगा by. I will leave the office by four o'clock. एक आखिरी एग्जाम्पल और ले लेते हैं। मैं 1998 तक दिल्ली में रहा, तक आ गया, ये पॉइंट इन टाइम है, क्या यूज करना है इस बात पे डिपेंड करेगा। वर्ब क्या है? वर्ब है रहना, रहने को लिव कहते हैं, ठीक है। 1999, 1998 तक, ये मेरा पॉइंट इन टाइम है, इस तक मैं रहा, ठीक है। अब रहने का काम तो ऑब्वियस सी बात है पहले से ही चल रहा है, रह रहा हूं, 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 और 1998 तक रहा, तो पहले से रहने का काम तो चल रहा है ना, इसलिए Till, Until या Up to. I lived in Delhi till 1998, until 1998, up to 1998, किसी का भी यूज कर सकते हैं, जैसा मैंने आपको कहा कोई फर्क नहीं है, Till, Until, Up to किसी का भी यूज। लेकिन जब इस सेंटेंस में मैंने कहा मैंने 1998 तक दिल्ली से चला गया था, मैंने नहीं, सॉरी, यह है मैं, मैं 1998 तक दिल्ली से चला गया था, चला गया था यानी निकल गया था, निकलने को लीव कहते हैं, उसकी थर्ड फॉर्म होती है left. I had left Delhi, मैं दिल्ली से निकल गया था 1998 तक। अब तक के लिए क्या यूज करूं? By का यूज क्यों ना करूं? यहां पर निकलने की बात हो रही है, निकला तो इस पॉइंट पे था, इससे पहले थोड़ी निकला था, तो लीव जो मेरी वर्ब है वो डायरेक्ट इस पॉइंट तक की बात कर रही है, इसलिए यहां पर यूज किया by. I left Delhi by 1998। आपने ये तो देख लिया किसी निश्चित समय तक जब कहेंगे तो आप इनमें से किसी का भी यूज कर सकते हैं, कब, वो बात आपने समझी। अब आप ऐसा समझ लीजिए कि निश्चित समय तक बोलने के अलावा जब भी कभी तक बोलना हो, जब भी कभी बोलना हो, Up to का ही यूज होता है। चाहे हम कह रहे हैं किसी जगह तक, किसी दूरी तक यानी डिस्टेंस तक, किसी नंबर तक, कोई नंबर दे दिया जाए उस नंबर तक, किसी लेवल तक, या इतनी मात्रा तक, या फिर किसी समय की अवधि तक, ड्यूरेशन ऑफ टाइम। यहां पर तो पॉइंट इन टाइम, यहां पर ड्यूरेशन ऑफ टाइम, कोई भी ड्यूरेशन दे दी उस तक बोला तो Up to का यूज करेंगे। और बस एक चीज है कि किसी नंबर तक जब हम कहते हैं तो वहां पर ये Till और Until का भी यूज किया जाता है इंग्लिश में, इसको अभी हम एग्जाम्पल्स में देख लेते हैं। ये देखिए, Up to का यूज तक के सेंस में किसी जगह तक या किसी दूरी तक, डिस्टेंस तक। दो दो एग्जाम्पल दिए गए हैं आपको समझाने के लिए। मैं बस देहरादून तक गया, देहरादून एक जगह का नाम है तो किसी जगह तक बोला, हमेशा यूज करना है Up to. आप Till या Until या By का यूज कर ही नहीं सकते। I just went up to Dehradun. हम केवल रवि के घर तक ही पैदल चलेंगे, will walk, हम पैदल चलेंगे, ओनली केवल Up to Ravi's house, क्योंकि रवि का घर भी एक जगह ही है। दो किलोमीटर तक सुनसान रास्ता था। It was a deserted road, सुनसान रास्ता था। इसके लिए तो ये बना दिया दो किलोमीटर तक। ये दो किलोमीटर क्या है? डिस्टेंस है, दूरी है, तो किसी दूरी तक बोला, क्या यूज करेंगे? हमेशा up to. Till until by किसी का यूज नहीं हो सकता, Up to टू किलोमीटर्स। मैं रोज पांच किलोमीटर तक दौड़ सकता हूं, पांच किलोमीटर तक। I can run, मैं दौड़ सकता हूं up to five kilometres every day. अच्छा, इस सेंटेंस को अगर आप देखेंगे ना तो एक पॉसिबिलिटी और है, जब आप इस तरह का सेंटेंस बोलते हैं, आप ऐसे भी तो बोलते हैं कई बार, मैं रोज पांच किलोमीटर दौड़ सकता हूं, तक नहीं कहते आप, आप कहते हैं मैं रोज पांच किलोमीटर दौड़ सकता हूं, I can run five kilometres every day. लेकिन आप तक कब कहते हैं? जब आप किसी बात की लिमिट लगाते हैं कि बस इतना, इससे ज्यादा नहीं, तब तो आप तक कहते हैं ना। मैं रोज पांच किलोमीटर तो दौड़ सकता हूं, आप कह रहे हो कि सात किलोमीटर दौड़ो, नहीं नहीं, मैं तो पांच किलोमीटर तक ही दौड़ सकता हूं। तो इस तक का यूज करते ही आप लिमिट लगाने के लिए, तो जब सेंटेंस में आपको इस तरह से बोलना हो तो आप टू का यूज करेंगे। जब आप तक नहीं यूज करते हैं, कैजुअली सेंटेंस को कहते हैं कि मैं रोज पांच किलोमीटर दौड़ सकता हूं, ऐसे में आप तक का यूज ही नहीं करते, तो हिंदी में नहीं करते तो इंग्लिश में भी नहीं करेंगे। ये देखिए, ये दो एग्जाम्पल किसी नंबर तक, ये दो एग्जाम्पल किसी स्तर तक, यानी किसी लेवल तक। अब ये देखिए, 25 तक के पहाड़े सुनाओ, ऐसा अक्सर बोलने की जरूरत पड़ जाती है। 25 क्या है? एक नंबर है। Recite the table up to 25। अब मैंने आपको क्या बताया था कि केवल नंबर तक के केस में आप Till और Until का भी यूज कर सकते हैं, By का तो नहीं कर सकते, Till और Until का अभी मैंने फर्स्ट स्लाइड में बताया था आपको। तो यहां पर आप Till या Until का यूज कर सकते हैं। Recite the table till 25 या Until 25। और मैंने जैसा आपको बताया, Till मतलब Until, जब तक के सेंस में एज अ preposition यूज किया जाता है। सेम यहां पर भी Till और Until में से किसी का भी यूज आप कर सकते हैं। यहां से लेकर 10 तक की सभी स्टेज खेलो, किसी गेम में ऐसा होता है, बोलने की जरूरत पड़ सकती है।
प्ले ऑल द स्टेजेस, सभी स्टेजेस खेलो Up to टेन। अभी टेन क्या है, नंबर है, इसीलिए नंबर के लिए हम Up to भी यूज कर सकते हैं, Till और Until भी कर सकते हैं। फ्रॉम here, यहां से लेकर। लेकिन ये एग्जाम्पल देखिए कितने इंपॉर्टेंट हैं, आपको ऐसा बोलने की जरूरत पड़ सकती है, कीचड़ उसके घुटनों तक था और मेरे पेट तक, ये सेंटेंस है। तो घुटनों तक, घुटनों तक था कोई चीज, जैसे कीचड़ था, पानी था, कोई भी चीज थी, तो वो घुटनों तक, वो लेवल ही तो है ना। कीचड़ का जो लेवल था, कीचड़ का जो स्तर था, वो एक लिमिट तक था। कहां तक था? घुटनों तक। और मेरे केस में वो पेट तक था। मान लीजिए ये तो सेंटेंस है, एक एग्जाम्पल है, तो कैसे बन रहा है? The mud was, कीचड़ था उसके घुटनों तक, Up to his नीज, तक के लिए Up to, एंड मेरे पेट तक, Up to my stomach. अब यहां पर Till Until By का यूज कर देंगे तो सेंटेंस गलत हो जाएगा। तो जैसा मैंने आपको बताया, किसी निश्चित समय तक बोला तभी यूज करिए Till Until का, या By का, या Up to का, डिपेंड करता है जो मैंने एग्जांपल्स आपको समझाए शुरुआत में। और बाकी सभी जगहों पे बेझिझक आप तक के लिए Up to का यूज करिए। ये एग्जाम्पल, पानी उसके गले तक पहुंच गया था, पानी पहुंच गया था, the water had reached, उसके गले तक, up to his neck. Up to का अगला यूज तक के सेंस में कब होता है? इतनी मात्रा तक, कोई क्वांटिटी या अमाउंट बताया जाए, जिसके लिए हम एज मैनी एज या एज मच एज का भी यूज करते हैं। मैनी का यूज हम तब करते हैं जब काउंटेबल चीज होती है, जिसे गिन सकते हैं। एज मच एज का यूज तब करते हैं जब काउंटेबल चीज नहीं होती है। ये सब चीजें आप ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। एग्जाम्पल देखिए, मैं एक दिन में दस लोगों तक से मिल सकता हूं। मैंने अपनी लिमिट बता दी कि दस लोगों तक तो मैं मिल सकता हूं, इससे ज्यादा नहीं। I can meet, मैं मिल सकता हूं। अब इस बात को कहने का तरीका एक तो ये हो सकता है एज मैनी एज के साथ में, I can meet as many as ten people in a day. As many as का यूज करना आप जानते हैं, कंजंक्शंस में आपने देखा है। इसी बात को इस तरह से भी कह सकते हैं, I can meet at most ten people in a day. At most का यूज किया जाता है ऐसे केस में। और तीसरा जो तरीका आज हम पढ़ रहे हैं, I can meet, मैं मिल सकता हूं Up to टेन पीपल, दस लोगों तक। तो दस लोगों की क्वांटिटी है नहीं, तो जब किसी मात्रा को बताया जाए, इतनी मात्रा तक, इतनी क्वांटिटी तक या इतने अमाउंट तक, ऐसे केस में Up to का यूज होगा। इस हॉल में दो सौ लोग तक आ सकते हैं। दो सौ लोग तक आ सकते हैं का क्या मतलब हुआ कि ये जो हॉल है, ये हॉल एकोमोडेट कर सकता है कितने लोगों को? मैक्सिमम दो सौ लोगों को। लिमिट दे दी ना, दो सौ लोग तक। This hall can accommodate As many as 200 people, ज्यादा से ज्यादा 200 लोग। एक तरीका यह है। दूसरा तरीका एट मोस्ट 200 पीपल। और तीसरा तरीका जो आज हम सीख रहे हैं, this hall can accommodate up to 200 people, 200 लोग तक। इसी तरह के तीन और एग्जाम्पल्स देख लीजिए ताकि थोड़ा अंडरस्टैंडिंग और बेहतर हो जाए। वो केवल एक लाख तक का प्रबंध कर पाया। प्रबंध कर पाया मतलब अरेंज कर पाया, he could arrange, या तो ऐसे बोल सकते हैं as much as one lakh only, या फिर Up to के साथ एक लाख तक, ये एक अमाउंट है। He could arrange up to one lakh only. इतना तक मैं खा सकता हूं, इससे ज्यादा नहीं। इतना तक, ये जो इतना है, कोई आपको बहुत सारा खाना दे दे, आप कहते हैं नहीं इतना मत दो, इतना तक तो मैं खा सकता हूं। आपने थोड़ा सा पकड़ लिया, आपने कहा भाई इतना तक तो मैं खा सकता हूं, तो वो जो है वो क्या है, क्वांटिटी है, अमाउंट है, मात्रा ही तो है ना। तो इतना तक मैं खा सकता हूं, तो इतने अमाउंट तक तो मैं खा सकता हूं। I can eat, मैं खा सकता हूं Up to this much, इतने तक, not more than this, ये हो गया। और जब हम उतना तक कह देते हैं, एनीबडी can do, उतना तक कोई भी कर सकता है, ये कोई बड़ी बात थोड़ी है, उतना तक तो कोई भी कर सकता है। Anybody can do up to that much, तो उतना के लिए that much कहते हैं, इतना के लिए this much कहते हैं, ये तो ऑलरेडी आप पढ़ चुके हैं। तक के लिए आप Up to कहते हैं। ये कोई बड़ी बात थोड़ी है, यानी ये कोई बड़ी बात नहीं है, it's not a big deal. अब देखिए Up to का यूज तक के सेंस में हम किसी समय की अवधि तक जब कहते हैं तब भी करते हैं, यानी किसी ड्यूरेशन ऑफ टाइम तक, जैसा कि मैंने आपको फर्स्ट स्लाइड में ही बताया था। एग्जाम्पल के तौर पे जैसे आपको समझाने के लिए थोड़ा सा दो अलग अलग टाइप के एक ही जैसे सेंटेंस लिखे हैं। वो चार घंटे ऑफिस में रहेगा, वो ऑफिस में रहेगा, he will stay in the office, चार घंटे रहेगा। यहां पर ऐसा तो नहीं कहा ना चार घंटे तक रहेगा, ये कहा चार घंटे रहेगा। तो मैंने आपको, अगर आपको याद हो तो जब मैंने आपको फॉर के बारे में पढ़ाया था, से के लिए फॉर, तो फॉर का एक यूज के लिए के लिए, और एक यूज ये भी बताया था कि चार घंटे कोई ड्यूरेशन दे दी जाए केवल, ऐसे में आपको फॉर का यूज करना होता है, फॉर फोर आवर्स। लेकिन अगर आप इस सेंटेंस को देखो, वो चार घंटे तक ही ऑफिस में रहेगा, इस सेंटेंस और इस सेंटेंस में थोड़ा सा फर्क है। यहां पर कह रहे हैं चार घंटे तक ही रहेगा, आपको आना है तो जल्दी आ जाओ क्योंकि उसके बाद वो चला जाएगा, चार घंटे तक, तो एक लिमिट दे देते हैं, तभी तो हम तक का यूज हिंदी में करते हैं। सेम वे में इंग्लिश में जब हम कहेंगे चार घंटे तक, तो इस बात को कहने का तरीका होगा Up to फोर आवर्स। ऐसा इसलिए क्योंकि ये चार घंटे जो है ये एक ड्यूरेशन ऑफ टाइम है, अवधि है, और मैंने कहा किसी भी अवधि तक जब कहा जाए तो आपके पास एक ही ऑप्शन है, up to. He will stay in the office, वो ऑफिस में रहेगा only up to four hours, चार घंटे तक ही। ही कह लूं चाहे केवल कह लूं, वो केवल चार घंटे तक ऑफिस में रहेगा। ओनली का ही यूज करेंगे, बात तो एक ही है ना, वो केवल चार घंटे तक ऑफिस में रहेगा या फिर वो चार घंटे तक ही ऑफिस में रहेगा।
अब ये दो एग्जाम्पल देख लेते हैं। मैं चार महीने दिल्ली में था, मुझे लगभग सभी रास्ते पता हैं। मैं चार महीने दिल्ली में था, I was in Delhi, मैं दिल्ली में था चार महीने, केवल एक ड्यूरेशन दे दी बस, कोई लिमिट नहीं लगा रहे हैं जोर देते हुए कि भाई इतने तक ही था मैं। मैं चार महीने दिल्ली में था, I was in Delhi for four months, मुझे लगभग सभी रास्ते पता है, I know almost all the routes. मैं चार महीने तक दिल्ली में था पर मुझे कोई रास्ता याद नहीं। तो यहां पर जब आप हिंदी में इस सेंटेंस को बोल रहे हैं तो थोड़ा जोर नहीं दे रहे आप कि चार महीने तक दिल्ली में था, चौंकने वाली बात है कि चार महीने तक था, मुझे कोई रास्ता याद नहीं। तो सेंटेंस किस कॉन्टेक्स्ट में बोला जाता है उस हिसाब से जब हम हिंदी में बोलते हैं तो हम चीज़ों को लगा लेते हैं, कहीं पे हमने तक लगाया, कहीं पे नहीं लगाया। और ये दोनों ही चीज़ें हम हिंदी में बोलते हुए भी करते हैं। ठीक उसी तरह से इंग्लिश बोलते हुए भी ये काम हम करते हैं। जब हम, जब हमें तक वाली बात है ही नहीं तो हमने सिंपली किसी भी ड्यूरेशन को बताना है तो हम फॉर के साथ ही बताते हैं। ये बात आपने फॉर में देख ली। और जब तक का यूज करना पड़े, कोई लिमिट दे रहे हैं हम कि चार महीने तक, ऐसे में हमें यूज करना होगा up to, up to four months. I was in Delhi up to four months but I don't remember any route. तो फिलहाल आज के लिए बस यहीं तक। अभी आपने कॉन्सेप्ट को समझ लिया है और बाकी आगे चल के प्रैक्टिस होगी तो परफेक्शन और आएगा। मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो लेक्चर पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा। कमेंट्स में बताइएगा कैसा लगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में, तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।